आपका पसंदीदा सेगमेंट जो है उसका वक्त हो गया है शेयर बाजार का। हफ्ते के आखिरी दिन आज घरेलू बाजार में दमदार शुरुआत तो हुई, लेकिन इसके बाद बाजार में ऊपरी स्तर में भारी गिरावट देखने को मिली। लाइफ हाई बनाने के बाद बाजार में मुनाफा वसूली हावी हो गई और कारोबार बंद होने तक निफ्टी एक सौ बहत्तर अंक गिरकर बाईस हजार चार सौ पचहत्तर पर बंद हुआ। सेंसेक्स सात सौ बत्तीस अंक गिरकर तिहत्तर हजार आठ सौ अठहत्तर पर बंद हुआ। शेयर बाजार की ज्यादा जानकारी लिए हुए रोजाना हमारे साथ जुड़ते हैं हमारे सहयोगी चैनल जी बिजनेस के मैनेजिंग एडिटर अनिल सिंघवी जी। बहुत बहुत धन्यवाद सिंघवी जी, आप रोजाना हमारे लिए वक्त निकालते हैं हमारे दर्शकों के लिए। और आज मेरा यही सवाल है कि आज share market में तेजी के बाद जो गिरावट देखने को मिली उससे हम क्या समझें?
भारतीय बाजारों में आज दिखा जबरदस्त एक्शन, दुनिया भर के बाजारों से बेहद मजबूती के संकेत। अमेरिका में रही शानदार तेजी और डाउ फ्यूचर्स भी थे दमदार, क्योंकि अमेरिका में अब तक के सबसे बड़े बायबैक का ऐलान किया दुनिया की दिग्गज कंपनी एप्पल ने। जी हाँ, 9 लाख करोड़ रुपए का बायबैक। इसके दम पर अमेरिका के बाजार और अमेरिका के फ्यूचर्स काफी मजबूत थे और उसका फायदा भारतीय बाजारों को मिलना तय था। और हमारे यहाँ कल के सेशन में भी एफआईएस की तरफ से कैश मार्केट में ना सही वायदा कारोबार में दमदार खरीदारी के आंकड़े आए, यानी कि भारतीय बाजारों में फ्लोज मजबूत हैं, ग्लोबल मार्केट्स का सपोर्ट भी। खुलते ही लाइफ हाई बनाने की तैयारी थी, खुले बिल्कुल पुराने लाइफ हाई के आसपास और बढ़ते बढ़ते एक बार के लिए हमने नया लाइफ हाई भी बनाया। बाईस हजार सात सौ चौरानवे, टू टू सेवन नाइन फोर, ये है वो लेवल जो इतिहास में दर्ज हो चुका है नए लाइफ हाई के तौर पर निफ्टी में। जी हाँ, आज रिकॉर्ड बना है निफ्टी में। बैंक निफ्टी भी मजबूत था, उनचास हजार छह सौ के आसपास पहुंचा भी। Mid cap small cap share भी सुबह अच्छे खासे एक्शन में दिखते रहे। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन अचानक से उसके बाद शुरू हुआ बिकवाली का दौर और किसी को समझ में नहीं आया कि यह हुआ क्यों। लाइफ हाई बनाने के बाद तुरंत तेज और तगड़ी मुनाफा वसूली हावी होते देखिए। निफ्टी ऊपरी स्तरों से साढ़े चार सौ पॉइंट फिसल कर बाईस हजार तीन सौ पचास तक आ गया। वो तो बंद होते होते हल्की फुल्की रिकवरी हुई और बाईस पाँच सौ के अहम लेवल के नीचे निफ्टी बंद हुआ।
बहुत बहुत धन्यवाद अनिल सिंघवी जी इस पूरी जानकारी के लिए, इस पूरे अपडेट के लिए।
Zee News.